अयोध्या में श्री राम मंदिर बनकर तैयार है, सबको इंतजार है 22 तारीख का। 22 तारीख होगी प्राण प्रतिष्ठा।
सजा दो घर को गुलशन सा।
जी हाँ, सजा दो हर गली, हर नुक्कड़, हर बाजार, हर रोड। देखिए ये है लता मंगेशकर चौक, कैसे सुशोभित है विशाल वीणा से। अयोध्या दुल्हन की तरह सजी हुई है, हर मंदिर, हर गली, हर चौराहा पे बस श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम लिखा हुआ है।
ओ आज
देखिए कैसे गली गली अवध की सुशोभित है। यहाँ पर इतने सुंदर सुंदर नक्काशी की गई है, पेड़ पौधे सबको फूलों से सजाया गया है। हर मिट्टी, हर गली, हर चौराहा, हर चौक बस एक ही गीत गा रहा है, वो मेरे राम आएंगे, मेरे सीता राम आएंगे, अवध में मेरे राम आएंगे। सबको इंतजार है सिर्फ 22 तारीख का, 22 तारीख का। जय सीताराम। जी हाँ, खुशी से भक्तजनों के आंखें नम है खुशी से। देखो कैसे विशाल अगरबत्ती बड़ोदरा gujarat से अयोध्या जी ले जाई जा रही है। आप देख सकते हैं कितनी विशाल है, बताया जाता है 108 फुट लंबी है ये। इसको 22 तारीख को अयोध्या जी पहुंचाया जाएगा। देखिए अयोध्या जी में जाते ही
चरण की धूल ले लूं मैं।
चरण की धूल ही काफी है और ये अपनी सुगंध से पूरे अयोध्या को सुगंधित करेगी, प्रफुल्लित करेगी अपनी महक से, अपनी जड़ी बूटियों से। जय सिया राम। ये देखिए विशाल घंटा 613 किलो का है। बताते हैं जब ये बजेगा तो इसकी ध्वनि आप 10 किलोमीटर तक सुन सकते हैं। कितना विशाल होगा इसको बनाने वाला, कितना दिमाग लगाया होगा। जय सीताराम, जय सीताराम।
युग राम
जी हाँ, देखो फिर से वही राम युग आ गया। ये है चूड़ामणि चौक, वही चूड़ामणि जो माता सीता ने हनुमान जी को दी थी लंका से कि श्री राम को दिखा देना कि मैं, मेरे दर्शन हो गए हैं। ये देखिए जी, जटायु भी आ चुके हैं अयोध्या जी में श्री राम के दर्शन करने के लिए। सच में राम युग आ गया है। जय श्री राम। आपको।